नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करेंगे rejection of plant की हाला कि मैं इसके regarding एक वीडियो पहले बना चुगा हूँ पर एक यह एक ऐसा टॉपिक है जो कि वाइडली कोड्स में प्रैक्टिस में होता है तो मुझे लगा कि शायद मुझे इसकी वीडियो एक स्पेसिफिक बनानी चाहिए तो मैं यह वीडियो बना रहा हूँ तो ट्रिशे PC श्फव्प्लेइन एक कैसी चीज होती जिसमें आप अपने अपोनेंट को बिना लड़े ही हरा सकते है ठीक है तो प्लेन को LoAH區 कर दिया जाता यह ऐसे essential bundle of facts होते हैं जो plaintiff को right देते हैं for relief ठीक है for claiming the relief ठीक है अगर कोई plant ऐसा fact disclose नहीं कर रही है तो फिर उस plant को हम directly reject कर देते हैं right फिर दूसरा जो ground है कि where the relief claimed is undervalued and plaintiff on being required by court to correct the valuation within time fixed by the court fails to do so जब कोई जो है अपने suit को undervalue करता है for selecting forum or for any other purpose ठीक है court fees कम बरने के लिए इस तरह से जब कोई करता है तो उस suit को तो भी reject किया जा सकता है अगर court ने उसे time दिया कि आप इसे ठीक की जिए और फिर भी कोई ठीक नहीं करता तो फिर उसे reject किया जा सकता है ठीक है where the plant is insufficiently stamped कई बार क्या होता है जो plaintiff होता है जो relief claim करता है is properly valued but plant is written upon a paper insufficiently stamped ठीक है अपने पैसे ऐसे बचाने के लिए वो ऐसा कर लेता है तो फिर वहाँ पे भी court ऐसा उसकी प्लेंट को reject कर सकता है अगर court जो उसे time देता है उसमें वो उसे ठीक नहीं करता है अगर कोई ऐसा suit है where the suit appears from the statement in plain to be barred by law ठीक है जब कोई on the face of it court को ऐसा लग रहा है कि यह जो है this suit is barred by law ठीक है तो court उसे reject कर सकता है जैसे कि अगर किसी case में section 80 की जो requirement है notice की वो fulfill नहीं की गई है तो court उस प्लेंट को reject कर सकता है directly ठीक है फिर जो है where it is not filed in duplicate अब जैसे यह rule है कि plant को जो है duplicate में file करना होता है यानि दो copies देनी होती है अगर नहीं दी तो फिर इस ground पे भी plant को reject किया जा सकता है ठीक है फिर last है where there is non compliance with the statutory provisions where the plaintiff fails to comply with order 7 rule 9 फिर वहां पे भी plant को reject किया जा सकता है और यह जो यह चे ग्राउंड है यह सिरफ ऐसा नहीं है कि इन्हीं के basis पे प्लेंट को reject किया जा सकता है यह कोई exhaustive list नहीं है plant को और भी grounds पे reject किया जा सकता है जैसे कि मान लीजे एक केस ऐसा भी हो सकता है कि प्लेंटिफ ने जिस परसंद को ऑथराइज ही नहीं किया साइन करने के लिए उसने उसने प्लेंट को टो साइं कर दिया और फिर यह defect को क्यों भी नहीं किया जाता डेस paint up parameters गो risen इंज्ट्रूज हें यह को है में गएकेया सब्सक्राइब हो 000 सब्सक्राइब को इसमें टाइम नहीं देना चाहिए किसी को ठीक है और एक्सेंड नहीं करना चाहिए एक बार दे दिया टाइम जितना उतने में उसे क्लियर कर लेना चाहिए अगर वो नहीं करता तो फिर किसी exceptional situation में ही उसका टाइम बढ़ाना चाहिए को अधरवाइस को उसका टाइम नहीं बढ़ाना चाहिए अब order 7 rule 12 यह कहता है है वेर अप्लेंट इस रिजेक्टेड दजज शेल रिकॉर्ड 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 विद रीजन फर सच ओडर ठीक है अगर प्लेंट को रिजेक्ट कर दे जाता है तो फिर उसके लिए अप्लिकेशन इन फॉर्म ऑफ इंट्र लोगेटरी अप्लिकेशन अट एनी स्टेज अफ प्रोसीडिंग ठीक है और दूसरा स्यूम उट्व कोट रिजेक्ट कर सकता है ठीक है अब कुछ हम लैंडमार्क जज्जमेंट्स देख लेते हैं जो रिजेक्शन ऑफ प्लेंट प जो से पहले यह अंद्रप्रदेश हाई कोट की जो जज्जमेंट है यह कहती है कि प्लेंट को पाटली रिजेक्ट ने किया जा सकता है इत मस्त भी रिजेक्टेट इस अफूल ठीक है इत कैनाट बिजेक्टेटेट इन पाट एंड एकस्टेटेटेटें रिटेंड इन और बिजर वज एक्टिस और यह अगर एविदेंस रिकॉर्ड हो गई है और सिरफ दिले करने के लिए साथ की आप्लिकेशन फाइल कर दी तो उस अप्लिकेशन को रिजेक्ट किया जा सकता है यह शूपन सुग्देव सबल वर्स असिस्टंट चैरिटीज कमिश्णर की सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है इस केसमें ठीक है फिर एक कुल्दीप सींग पथानिया वर्स विक्रम सिंग जार्या की जजमेंट है इसमें सुप्रीम कोट ने है कहा था की दैट for an application under order 7 rule 11 of CPC only pleadings of plaintiff can be looked into and neither the written statement nor argument can be considered for inquiry. ठीक है मतलब सिरफ plaint देखके आपको ही decide करना है खास तौर से जब cause of action के उपर बात हो. फिर Supreme Court की एक और judgment है वो ये कहती है, application for rejection of plaint under order 7 rule 11 of CPC can be filed at any stage and the court has to dispose the same before proceeding with trial. ये इस judgment में Supreme Court ने कहा था An order rejecting a plaint is a decree and hence it is appealable it was held in Bihas Mohan Mukherjee and Hari Mohan Hari Charan Benerji ये जो rejection of plaint का order जो होता है It is like a deemed decree as per the definition of decree in this EPC तो उसको फिर हम appeal भी कर सकते हैं appeal का हमारा right होता है तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को like कीजिए अपने सवाल order 7 rule 11 से related comment कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए तर दोस्तों का रवजिए pissy अपने सकते हैं प्रवाची उसका रवाची शुलाओब सब्सक्ष्ट प्रवाची नात्रावची होगज और मेरे चैनल का भ्लावची थैंणिधिए तोस्तों के एंपने सकते हैं